हेलो एवरीवन, कैसे हैं सभी? लास्ट टाइम हमने Coulomb's law in vector form किया था, तो आज हम फिर अपने नए लेक्चर के साथ Electric field. आज का टॉपिक है हमारा Electric field, राइट। तो सबसे पहले चलो स्टार्ट करते हैं। तो अगर मैं बात करूं Electric field की, तो इलेक्ट्रिक वर्ड का मतलब क्या होता है? चार्ज। और फील्ड का मतलब होता है एरिया और रीजन। तो अगर हम बात करें Electric field, एक सिंपल सी बात, ये एक चार्ज है, एक चार्ज दूसरे चार्ज पर क्या लगाता है? फोर्स। और कौन सा लॉ बनता है? Coulomb's law. तो वो चार्ज जब एक दूसरे चार्ज पर फोर्स लगाएगा, एक रीजन होगा, उसके चारों ओर का स्पेस होगा जिसमें वो दूसरे चार्ज पर क्या लगाएगा? फोर्स, राइट। वो क्या कहलाएगा? Electric field. तो Electric field क्या बना? The space और region around a charge in which its electric effect can be experienced. ये जो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है यानी कि electric force can be experienced by another charge, right. यानी कि इसके चारों ओर का स्पेस रीजन, मतलब जिसमें वो दूसरे चार्ज पर क्या लगाता है? फोर्स। यानी कि दूसरे चार्ज पर जिस लिमिट तक, जिस रीजन तक वो क्या लगाएगा? फोर्स, वहीं पर फोर्स लगाएगा जहां पर क्या होगी इसकी फील्ड, और उसको क्या बोलते हैं? Electric field, right. जैसे अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड है, मास के कारण लगती है, ऐसे ही चार्ज की फील्ड है जिसके कारण वो एक चार्ज दूसरे चार्ज पर क्या लगाता है? फोर्स, तो वो क्या होती है? Electric field. अगर मैं बात करूं यहां पर electric field intensity, strength, right, अगर हम यहां पर बात करें Electric field intensity की, इसका मतलब होता है किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे Electric field. जैसे मेरे पास ये चार्ज है Q, ये इसके चारों ओर क्या बन गई इसकी Electric field, ठीक है। अब मुझे इससे एक पर्टिकुलर पॉइंट पे इसकी स्ट्रेंथ निकालनी, Electric field intensity निकालनी। अब सीधी सी बात है, जब मुझे इसकी Electric field strength किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे निकालते तो उसको बोलते हैं Electric field intensity. तो यहां पर मैं एक यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज, जैसे इलेक्ट्रिसिटी चेक करने के लिए एक टेस्टर होता है ना, ऐसे Electric field चेक करने के लिए क्या होता है, एक unit positive test charge. Unit का मतलब 1 यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज हम यहां पर लेके आते हैं क्यू नोट। अब यहां पर एक यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज लेके आए, Electric field ने क्या लगाया, फोर्स। अब इस चार्ज पे जितना फोर्स लगाया, ज्यादा फोर्स लगाया तो फील्ड क्या हुई, स्ट्रॉन्ग। अगर वीक फोर्स लगाया तो उस पर्टिकुलर पॉइंट पे Electric field क्या बनी, वीक। तो Electric field क्या होती है, किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे force per unit test charge की पर यूनिट टेस्ट चार्ज कितना फोर्स लगा है, वो है Electric field intensity किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे। क्लियर? तो सिंपल सी बात, बट यहां पर हम एक कौन सा चार्ज लेके जाएंगे, स्मॉल टेस्ट चार्ज। अब बात आती है तो यहां पर क्या होगा, Electric field क्या होगी, force per unit test charge. अगर हम आगे बात करते हैं कि यहां पर हम स्मॉल टेस्ट चार्ज क्यों लेते हैं, बड़ा टेस्ट चार्ज क्यों नहीं लेते, तो यहां सबसे बड़ा एक रीजन आता है। अगर हम यहां पर बड़ा चार्ज लेके जाएंगे तो इसको क्या कर देगा, डिस्टर्ब कर देगा। भाई ऑब्वियस सी बात है, इस चार्ज की स्ट्रेंथ निकालनी है तो स्ट्रेंथ तो कम चार्ज लेके आएंगे, जब छोटा चार्ज लेके आएंगे तब तो स्ट्रेंथ निकलेगी। एक जनरल सा एग्जांपल सपोज करो, हमारा तो ये पुलिस स्टेशन होता है या थाना होता है, उसमें सबसे लोएस्ट पोस्ट कौन सी होती है, कांस्टेबल, फिर होती है हेड कांस्टेबल, राइट, और फिर इसके बाद होती है एएसआई सिंगल स्टार, और फिर एसआई, फिर इंस्पेक्टर। ये होता है सिंपल सिपाही, ये जिस पर एक वो रेड रेड होता है ना यहाँ पर बाजू पे, फिर और ये एएसआई सिंगल स्टार, ये डबल स्टार, ये ट्रिपल स्टार, और एएसआई को किसी चौकी का इंचार्ज बना दिया जाता है, राइट, और उसके अंडर में 2-3 कांस्टेबल। अब इस एएसआई ने इन कांस्टेबल की ड्यूटी लगा दी, बड़ी पावर दिखाई भाई। अब कांस्टेबल कहने लगे बड़ा खतरनाक एएसआई है, बड़ी खतरनाक जगह ड्यूटी लगा दी, तो बड़े परेशान, क्योंकि इसने अपनी स्ट्रेंथ दिखाई ना। अब गलती से एक दिन यही एएसआई इंस्पेक्टर से जाके मिल गया कि आप अपनी ड्यूटी करो सही से। क्या ये एएसआई इंस्पेक्टर को अपनी स्ट्रेंथ दिखा सकता? नेवर। तो इंस्पेक्टर ने इसी को सस्पेंड कर दिया। इसलिए अगर बड़ा चार्ज लेके जाएंगे उसी को सस्पेंड कर देगा, उसी की Electric field को क्या कर देगा, डिस्ट्रॉय। तो वो थी electric field intensity, force per unit test charge. अब हम निकालेंगे electric field intensity at a single point, right. तो Electric field intensity या electric field due to point charge, तो electric field at any point due to point charge. तो हम पॉइंट चार्ज के कारण Electric field का क्या बनाएंगे, फॉर्मूला, राइट। तो electric field due to a point charge, तो मैंने यहां पर Electric field एक चार्ज लिया Q, ये R distance, P point पे मुझे क्या निकालना है, electric field at any point due to point charge. तो यहां पर मैं क्या ले गया, यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज। जब यहां पर यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज लेके आए, इसने इस चार्ज पे क्या लगा दिया, फोर्स। डेफिनेटली जब दो चार्जेज आते हैं तो उनके बीच क्या लगता है, फोर्स, कूलम्ब्स लॉ, ये रूल है। तो क्या होगा उस फोर्स का formula, 1/4 pi epsilon naught first charge second charge upon distance का स्क्वायर। बिल्कुल क्लियर। अब बात आती Electric field क्या होती है, force per unit test charge. Force मैंने क्या लगाया, 1/4 pi epsilon naught Q Q naught by R square. किससे डिवाइड करोगे, टेस्ट चार्ज से, क्यू नोट। तो Electric field का फॉर्मूला क्या आया, 4 pi epsilon naught Q by R square. किसी पॉइंट चार्ज के कारण Electric field का फॉर्मूला क्या आया, 1/4 pi epsilon naught Q by R square. तो इसलिए हम यहां पर Electric field, एक और खास बात, इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्या होती है, आर स्क्वायर. अगर मैं इसका ग्राफ प्लॉट करूं, ये आपको पता है इनवर्सली का ग्राफ ऐसे बनता है। क्लियर? बिल्कुल। अब इसमें एक चीज रह गई कि Electric field जो हमने की, ये जनरली पॉइंट चार्ज के कारण फॉर्मूला है 1/4 pi epsilon naught Q by R square. ये जो Electric field थी वो क्या थी, force per unit test charge. अब सबसे पहली बात, ये क्यू चार्ज था, हमने Electric field निकाली तो यहां पर क्या लेके आया, यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज, तो force per unit test charge. तो Electric field कैसी क्वांटिटी है, Electric field एक वेक्टर क्वांटिटी है। अब वेक्टर क्वांटिटी तो डायरेक्शन भी होगा, जो फोर्स का डायरेक्शन है वही इसका डायरेक्शन। देखो अगर यहां पर यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज, ये चार्ज है पॉजिटिव तो फोर्स लगाया रिपेल करेगा। अगर ये चार्ज होता नेगेटिव तो इसको क्या करता, अट्रैक्ट, फोर्स लगाता। इसका मतलब जब पॉजिटिव चार्ज था तो फोर्स बाहर गया दूर, नेगेटिव की तरफ आया, इसका मतलब इसका डायरेक्शन क्या बना, पॉजिटिव टू नेगेटिव, राइट। और ऐसा यूनिट Electric field की क्या बनेगी, फोर्स की क्या होगी, न्यूटन, और चार्ज की कूलम, तो newton per coulomb. Direction positive to negative, positive charge है, पॉजिटिव को क्या करेगा, रिपेल, पॉजिटिव से दूर फोर्स, नेगेटिव है तो अट्रैक्ट करेगा positive unit positive test charge को, तो इसकी तरफ गया।
तो ये है electric field, force per unit test charge, right. और पॉइंट चार्ज के कारण जो इसका फॉर्मूला बनता है वो क्या बनता है, KQ by R square. तो ये हमारे पास टॉपिक है electric field due to a point charge. अब इसके बाद हमारे पास आता है इलेक्ट्रिक डाइपोल। इलेक्ट्रिक डाइपोल, वही फिर से इलेक्ट्रिक वर्ड का मतलब क्या होता है, चार्ज, डाई का मतलब दो, टू, पोल का मतलब पॉइंट। तो दो पॉइंट ले लिए, charges minus Q plus Q, उनके बीच की डिस्टेंस ले ली 2a, ये ए, ये ए, ये सेंट्रल पॉइंट। तो इलेक्ट्रिक डाइपोल का मतलब दो pair of charge, equal and opposite. तो a pair of equal and opposite charge separated by a small distance to A. A pair of equal and opposite charges separated by a small distance to A, मतलब एक चार्ज माइनस में एक चार्ज प्लस में, छोटी सी डिस्टेंस। जनरली डाइपोल होती किसमें है, मॉलिक्यूल H2O है, HCl है, CO2, सब में क्या होता है, डाइपोल। जैसे मैं H2O की बात करूं, इसका स्ट्रक्चर ऐसे बनता है, तो हाइड्रोजन पे पॉजिटिव, ऑक्सीजन पे नेगेटिव, पॉजिटिव नेगेटिव, क्या बन गई ये, डाइपोल। तो डाइपोल का साइज बहुत स्मॉल होता है, नेग्लिजिबल होता है, बहुत ही स्मॉल बना है, समझाने के लिए बनानी पड़ती है इतनी बड़ी, अदरवाइज बहुत स्मॉल होता है। लेकिन अब हर मटेरियल अलग अलग है, H2O अलग है, HCl अलग है, CO2 अलग है, तो इसका मतलब हर डाइपोल की स्ट्रेंथ को बताती है इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट। तो जो इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट है वो हर डाइपोल की क्या बताती है, स्ट्रेंथ, राइट। और वो होती क्या है, denoted by P, product of magnitude of either charge, कोई भी चार्ज उसकी product into distance between them. एक चार्ज है, एक माइनस क्यू एक प्लस क्यू, तो दोनों का मैग्नीट्यूड क्या होगा, तो माइनस क्यू का भी प्लस क्यू होगा और प्लस क्यू का भी प्लस क्यू होगा, राइट। तो ये कैसी क्वांटिटी है इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट, एक वेक्टर क्वांटिटी। तो डायरेक्शन नेगेटिव टू पॉजिटिव, बिल्कुल अपोजिट Electric field का। SI unit. Charge की क्या होगी, कूलम।
डिस्टेंस की मीटर, कूलम मीटर या कैपिटल सी कूलम मीटर। अगर स्मॉल सीएम लिख दिया तो सेंटीमीटर, इसलिए इसको क्या लिखना पड़ेगा, कूलम मीटर। तो ये हमारे पास क्या है, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट। ठीक है, thank you. तो नेक्स्ट लेक्चर में हम इससे आगे करेंगे।